हलो माई दियर फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल ट्यूटर अट यो हूम फ्रेंट्स आज की जो वीडियो है इसमें हम राइटिंग स्किल कवर करने वाले हैं जिसका टॉपिक है नोटिस राइटिंग फ्रेंट्स अगर नोटिस राइटिंग की बात करें तो यह MP बोर् इस वीडियो को देख रहे हैं तो CBSC में यह जो नोटिस राइटिंग है यह 10th क्लास में ही इंट्रोड्यूज हो जाता है और 11th और 12th में भी आपको पूछा जाता है लेकिन अगर 10th की बात करें तो यह 5 नंबर में पूछा जाता है और 11th और 12th में जो है यह 4 नंबर में प जाती है जाती है किसी भी अक्टिविटी के या इवेंट के बारे में किसी भी specific group को specific group इसलिए बुला है क्योंकि ये vary कर सकती है institute से institute school to school अगर आप किसी school में पढ़ रहे हैं तो वहाँ भी notice निकल सकता लेकिन जरूरी नहीं ये वो सारी schools के लिए हो वो सिफ उसी school के लिए होगा जिस school में आप पढ़ रहे होंगे वैसे ही अगर आप किसी bank में job कर रहे हैं किसी company में job कर रहे हैं अगर वहाँ ये सूचना पत्र निकलता है notice निकलता है तो वो उनी लोगों के लिए होगा है ना इसलिए यहाँ पर ऐसा लिखा है specific group of people so that people get message ताकि लोगों को message मिल सके आसानी से और इसके according लोग अपना काम कर सके it is usually put up in a public place पब्लिक प्लेस पे लगाने वाली चीज़ होती है ये normally जब notice निकलता है तो इसको bulletin board पे लगा दिया जाता है हर institute के बाहर या school के बाहर notice board होता है या bank के बाहर भी होता है या किसी company के बाहर gate की तरफ होता है notice board देखिए आजकल तो digital platform हो गया है तो notice बहुत आजसानी से कहीं पर भी share किया जा सकता है अब तो rarely हमको जोरत पड़ती है कि हम इसको bulletin board पे लगाए यहां वहाँ जाकर show करें बट फिर भी हम notice writing हमें लिखना आना चाहिए पता होना चाहिए in future कभी आपको notice बनाना पड़े किसी के लिए तो आप कैसे बनाएंगे तो उसी के लिए यह preparation है अब देखिए जब आप notice लिखेंगे तो इसकी language होगी नहीं बहुत simple होगी और बहुत ही formal होगी simple क्यों होगी क्योंकि हमको बहुत सारे लोगों को target करना है इसके में तो जब आपकी अगर language simple होगी तो जादा से जादा लोग इसको समझ सकेंगे और formal इसलिए रखना है हमको क्योंकि यह एक अपचारिक चीज आप कर रहे हैं आप लोगों को कोई message दे रहे हैं यह कोई personal thing नहीं है यह personal thing नहीं है इसलिए यह formal language में लिखा जाएगा अब यह notice जो होगा वो हमेशा brief होगा brief मतलब चोटा जादा लंबा नहीं लिखेंगे और to the point होगा ठीक है to the point जो important बाते हैं हाँ वही इसके अंदर लिखेंगे और कोई बात हम नहीं लिखेंगे इसके अंदर देखिए अब notice तो कोई भी जारी कर सकता है मैंने जैसा कि आपको बता है government body भी notice को जारी कर सकती है private sector भी notice को जारी कर सकता है ठीक है पचाश शब्दों में लिखा जाएगा limited words ही हम use करेंगे इसके अंदर फिर आपकी जो heading होगी जो आपका top होगा जब हम लिखेंगे notice तो उसका जो top होगा वहाँ पर आपकी school की या organization की या जो office जहां आप काम करते हैं उसका नाम आजाएगा should be mention ये mention करना बहुत ज़रूरी है तभी तो पता चलेगा कि भई इस school का notice है bank का notice है या कोई company का notice है तो ये mention करना बहुत ज़रूरी है उसके बाद उसके नीचे आप क्या लिख देंगे bold letter में क्या लिखेंगे notice word ये word लिखा होना चाहिए उस heading के नीचे notice बड़े बड़े अक्षरों में बड़े अक्षर मतलब bold letter अब ये bold letter का है A, B, C, D, capital letter जो होती है I know आपको पता है capital letter क्या होता है लेकिन बहुत सी बार मैंने देखा है जब form भरने की बारी आती कोई exam form भरे होते हो वहाँ लिखा होता है bold letter तो आप confused हो जाते हो bold letter का मतलब होता है capital letter में लिखना फिर इसके बाद में आप क्या लिखेंगे date जिस दिन जिस दिन ये notice release हो रहा है उस दिन की तारीक यहाँ पर mention करना पड़ेगी अब कहां होगी यह तो हम format में देख लेंगे उसके बाद में आपकी topic आ जाएगी आपका title आ जाएगा कि किस चीज के लिए आप ये notice release कर रहे है आप ये depend करेगा exam में आने वाले question पर कि exam में क्या question पूचा है क्या आपको ये पूचा है कि change in school timing क्या ये पूचा है कि हमारी bot देखी अगर आप notice बना रहे हैं तो notice भी अलग-अलग तरीके के होते हैं event वाले भी होते हैं जिसके आप event के बारे में बता रहे हैं कि कोई event organize होने वाला है कोई competition के बारे में भी हो सकता है कोई चीज आपकी खो गई है तो आप notice निकाल सकते हैं कोई चीज आपको मिली है तब भी आप notice निकाल सकते हैं तो जो भी topic है आपका वो clear होना चाहिए it should be very catchy बहुत eye-catching होना चाहिए वहाँ से समझ में आ जाना चाहिए आप किस बारे में लिखने वाला है फिर आप clearly mention करेंगे आपका purpose क्यों आप लिख रहे है notice क्या reason है लिखने का ये किसको directed है for whom the notice is to be displayed फिर अगर कोई event है या competition है तो आएगा when, कब होगा how, कैसे होगा where, कहाँ पर होगा ये सारी detailing आप करेंगे especially when, how और where, ये साई चीज़े तब लिखे जाती है जब कोई competition की बात कर रहे होते है या कोई event organize होने वाला होता है आपके school में या आपकी कोई भी संस्ता में तो सारी, हमको सारी mention करना है relevant details date, venue और time अगर आप कोई event organize करोगे तो आपको वहाँ पर date भी लिखनी पड़ेगी कि कौन सी तारीक को होने वाला है venue मतलब होता है place और time भी बताना पड़ेगा कि कौन से time पर होगा किस दिन होगा ये साई चीज़ें आप लिखेंगे उसके बाद आप signature करके signature करके आप क्याल लिखेंगे इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टन चीज़ है वो ये कि आप notice को एक box में pack करेंगे पुरा notice लिखने के बाद वो पुरा box में हो जाएगा pencil से चारों तरफ से draw कर दीज़ेगा ये box में होना चाहिए इसके भी mark होते हैं exam में क्योंकि अब ये आगया आपका format ये आपका पुरा format है चाहे तो आप इसका screenshot ले लिज़ेगा पॉस करके आपको help करेगा चाहे तो आप copy में भी note कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको बताया था on the top क्या आ जाएगा name of the institution organization office या university यहाँ पर school भी हो सकता है हमने school नहीं लिखा क्योंकि school में पर notice लिखल सकता है अभी बताया था मैंने फिर हमने notice word लिख देना है bold letter में underline कर देना है इधर साइड date आजाएगी date मर आप एक चीज ध्यान रखेगा जब आप date लिखेंगे तो उस जगह date लिखेंगे word नहीं लिखेंगे काफी मेरे बच्चे ऐसा करते हैं जब मैं उनको format explain करती हूँ तो वो यह समझ जैते कि date word भी लिखना होता नहीं date word नहीं लिखना उस जगह क्योंकि यह तो क्या एक तरह से नमूना है इस पैसी मैन है कि ऐसी ऐसी चीज़े रहेगी कौन सी चीज़ कहाँ पर रखी जाएगी साचा है यह notice का फिर आपका topic जो भी purpose से notice लिखने का वो center में आ जाएगा फिर content आप यहाँ से हमारी main body start होती है इस main body में आप क्या हो रहा है किस के लिए हो रहा है कौन से तारिक को होगा time के रहेगा when you के रहेगा सारी important details यहाँ पर आप दे देंगे अगर आप कोई guest को invite करें तो उनका name clearly mention करेंगे यहाँ पर अगर कोई आप competition organize करवा रहे है तो वो कब होगी, कहां होगी, कैसे होगी सब कुछ mention करना रहेगा फिर as I told की आप signature कर देंगे फिर अपना name लिख देंगे और अपना designation लिख देंगे जो question में दी होगी name भी वही लिखेगा जो question में दिया हुआ हो, नहीं दिया हो तो आप अपना role number लिखकर भी इसको close कर सकते हैं, x, y, z करके signature नहीं भी करेंगे, तो भी चलेगा लेकिन अगर आपको करना ही है तो it should be above your name आपके name के उपर होना चाहिए ठीके, ये तो हो गया हमारा format, अब मैं आपको बताने वाली थी कि ये exam में जो marks का पूछा जाएगा, मतलब इसकी marking scheme क्या होगी या इसकी mark का dividation कैसा होगा है न, तो सबसे पहले MP board वाले बच्चे सून लीजे MP board में ये 4 marks का पूछा जाता है चाहे वो 11th क्लास हो या 12th क्लास हो चार mark में ये कैसे dividation रहेगा, एक mark कर रहेगा आपका format का, format समस्ते क्या, कौन सी चीज आपने सही लिखिये के न, notice की जगर notice लिखा है के न, date की जगर date लिखिये के न, topic की जगर topic लिखा है के न, signature, designation, उपर heading में name of the institute लिखा है के न, box के अंदर इसको cover करा है के न, ये सब कुछ आ जाएगा format के अंदर, फिर आपका दो number हो जाएगा contain, जो आपने contain लिखा है न, ये कितना proper लिखा है अपने, और एक mark हो जाएगा आपका expression और grammar का, expression और grammar का, grammar के लिखा है न, इसके अंदर ये ऐसे four marks cover हो जाएगे, one for format, two for content, one for expression, अब बात करते हैं हम, यही चीज उसके अंदर भी रहेगी, twillth में, eleventh में भी रहेगी, twillth में रहेगी, MP board की भी और CBSE की भी, लेकिन अगर ये five marks का अगर पूछा जाए, ये चीज रहती है, अब एक mark में वो साही चीज़े चेक करेंगे, आपकी heading, title, date, designation, ये सारी चीज़े mention होना चाहिए, और वैसे भी ये सारी चीज़े तो हमारी question में ही दी होती, इसलिए मैं कहा रही हूँ, notice लिखना बहुत आसान होता है, बहुत easy चीज़ है ये, अगर मैं तो ये प्रिफर करती, अगर मेरे डाइम पर ये notice writing निकली होती है, और हम कर रहे होते, तो मैं ये ही प्रिफर करती, ठीक है, चलिए, अब देख लेते हैं जल्दी से, एक sample question, यहाँ आप principle है, सरदार पडेल विध्याले के लखनव में, आपको ड्राफ करना है notice, पचाश शब्दों से ज़्यादा नहीं करना है, जिसके अंदर आप ये बता रहें के, change in school timing with effect from the 1st of November, state valid reason for the change, मतलब आप school का time change कर रहे हैं 1st November से, उसका valid reason भी दीजिए, तो अब हमको format को ध्यान रखना है mind में, back of the mind हमारी क्या चलना चाहिए, format चलना चाहिए, अभी मैंने उपर बता है, तो format के recording सबसे उपर क्या था, heading थी, आपके school का नाम आ गया, फिर notice word आ गया, left hand side पे जिस दिन आप निकालोगे, यहां तो मैंने ऐसी for example के तौर पे लिख दिया, लेकिन जिस दिन निकलेगा उस दिन की date आचाहिए, फिर topic क्या था हमारा के change in school timing, और आप principle है, आपने लिख दिया सभी बच्चों को directed करते हुए, all students, all को लिखा हुए, एक बच्चे के लिए तो स्कूल का टाइम ने चेंज नहीं हुगा, सभी के लिए यह तो इसलिए all word उस किया है, all students are hereby informed about a change in school timings from 1st November 2023, यहां पर मर्दब निरदेश दे रहे हैं कि स्कूल का जो टाइम में वो चेंज होने वाला है 1st November से, the school will now start at 11 a.m. and end at 3 p.m. In past few years, it has been seen that winters are rather severe and it becomes quite difficult to start early due to the extreme cold weather and the dense fog. देखियो, उन्होंने reason बता दिया कि last few years में क्या है कि winter बहुत ज़्यादा harsh, बहुत ज़्यादा severe होता जा रहा है और difficult हो जाता है morning में उठना क्योंकि extreme cold रहती है, fog रहता है, आप drive नहीं कर पाते, so इसी वजह से school का time change हो रहा है, फिलास में एक line और जोड़ देते हैं, so the new timings will be followed, इसलिए नया time follow किया जाएगा till further notice, मतलब next कोई information ना मिले तब तक के लिए, क्योंकि ये principal ने लिखा है, principal ने अपना designation यहाँ पर mention कर दिया, कि principal ने ये letter निकाला है, principal चाहे तो वहाँ पर sign भी कर सकते हैं, चलिए, ये हो गया आपका एक notice, अब एक practice notice और देख लीजिए, और ये दोनों आप चाहे हैं तो लिख भी सकते हैं अपनी copy में, अब देखें यहाँ पर आपको एक situation तो दे ही दी और ये बता दिया कि ये आपको कुछ मिला है, कोई बैग आपको मिली ये school playground से, उसके ओपर बनानी है, मैंने अभी बताया था आपको कि found, lost, debate competition, dance competition, कोई awareness program होने वाला है, इन सबसे related बन सकता है, exhibition है, उससे related भी notice बन सकता है, चलिए देख लेते हैं इसको, तो top पर heading पर हमने क्या दे दिया हमारे school का नाम, फिर word notice लिख दिया, फिर हमने side में date डाल दी, देखे date का न, format आप ये follow करें तो ज़्यादा मलब, बहुसी बार हम ये भी follow करते है, तो फिर 08, फिर 2023, मैं आपको prefer करूँगी, कि आप ये format यूज नहीं करिएगा, इस तरह से date मत लिखेगा, ये जो मैंने आपको format यहाँ पर दिया है, इस तरह से आप date लिखेगा, exam में, है न, फिर आपने notice जिसको भी लेके निकालना है, क्या हुआ था अभी हमको यहाँ पर question में क्या दिया हुआ था, कि found a school bag, आपको school bag मिला है, अच्छा आपको यह चीज आपको मिली है, और आप किसी को उस चीज के बारे में बताना चाहेंगे, तो आप क्या देंगे, आप उसके detail explanation देंगे, भही कौन से रंका था, उसके अंदर क्या था, कौन सी company का था, किस place पर मिला, सब tiny details, ताकि जो भी व्यक्ति उस चीज को पड़े, तो वो relate कर सके, कि अरे हाँ, यह तो वही चीज की बात कर रहा है, जो मैंने खो दी, हाना, या आप lost कर रहे हैं, अगर आप से कोई अपनी चीज को गई है, तो आप भी अच्छे से specify करें, ताकि वो, अगर किसी और को मिले, तो भी relate कर सके, कि अच्छा, इसने जो चीजें बताई हैं, यही चीज से match खाती है, यहां पर साही डीटेल साब अच्छे से follow करना है, इसने बता दिया, मुझे, मतलब मैं सारे बच्छे को इंफॉर्म कर रहा हूं कि मुझे एक रेड कलर का क्या मिला है, बैग मिला है, और कहां से मिला है, स्कूल प्लेग्राउंड से, तो यह वेर बताना क्यों जरूरी था, ताकि बच्छे ने last time जहां school bag रखा होगा और जहां से खोया होगा उसने, वो relate कर लेगा कि हाँ, last time bag मेरे पास वहाँ पर था, उसके बाद नहीं है, इसलिए place बताना जरूरी है, फिर उन्होंने क्या बता दिया कि उस bag में क्या-क्या चीज़े थी, the bag has some books, a blue color geometry box, a water bottle and a few things If anyone has lost their school bag, they can claim it at the school office, अगर किसी ने भी अपना ऐसा school bag होया है, वो claim कर सकता है, school office में जाके, फिर आप एक line और लिख सकते हैं आपर, for further query, अगर और आपका कुछ query करनी है इस से related, तो आप contact कर सकते हैं, school office के अंदर, और क्योंकि आप ऐशवरिया थे question के अंदर, इसलिए आपका designation वगिरा कुछ नहीं दे रखा था, simply यह लिखा हुआ था कि आप class 12 में पढ़ते हैं, तो इसने आपने आपर क्या लिख दिया, class 12 लिख दी, और आपने notice को नीचे से pack कर दिया, तो भाई यह हो गया आपका पुरा notice, यहाँ पर आपकी notice writing पुरी complete हो गई है, इस तर proper heading होनी चाहिए, फिर आपका notice word लिखा होना चाहिए, फिर left hand side पे date लिखी होनी चाहिए, center में आप जिस वजह से notice release कर रहे हैं, वो topic वहाँ पर लिखा होना चाहिए, फिर आपका contain में आजाएगा what, for whom, when, where, how, यह सारी details आजाएंगी, then फिर आप इसको close करेंगे, wind up करेंग थाना बहुत simple, I hope आपको यह notice बहुत बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, मैंने try किया है कि आपको मैं सारी tiny details notice से related दे पाऊ, so my dear friends, my dear students, अगर आपको यह notice समझ में आ गया है, तो please एक thumbs up दे दीजेगा, और साथी साथ वीडियो को like कर दीजेगा, और share भी अपनी friend को, ताकि वो भी बिचारा बच्चा अपना चार नंबर, पांच नंबर कमा सके एक्जाम में, ऐना, so at the last, nothing but a big thank you for watching this video, thank you so much.